हाँ जी दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं रविंद्र सिंह और आप देख रहे हैं गेट नॉलेज चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कभी स्पीकर लेने से पहले सोचते होंगे कि एम्पलीफायर कितना लोड का चाहिए, कितना वाट सहन कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, काफ़ी कन्फ्यूजन दिमाग में चलते रहता है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि एम्पलीफायर लेने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ की जानकारी होनी चाहिए, आप किस तरीके से अपने स्पीकर के साथ उसको मैच कर सकते हैं और पूरा डिटेल को मैच करने के बाद आप अपना एम्पलीफायर ले सकते हैं सही तरीके से। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब भी आप अपने स्पीकर के लिए एम्पलीफायर लेने जाते हैं तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि स्पीकर का बस वाटेज देखते हैं और वाटेज को कंपेयर करते हैं अपने एम्पलीफायर के साथ और अपना एम्पलीफायर ले लेते हैं। ये जनरली एक तरीका है। आप 500 वाट का मान लीजिए एग्जांपल दे रहा हूँ, 500 वाट का अगर अपना स्पीकर है तो आप सोचते हैं कि 500 वाट का एम्पलीफायर ले लेते हैं, चल जाएगा, बढ़िया है, है ना। बट सिर्फ वाटेज नहीं रहता है, और भी कुछ चीज़ें रहती हैं जो इम्पोर्टेंट होती है। मतलब ये सब चीज़ को देख के आपको मैच करके आपको एम्पलीफायर लेना रहता है, ठीक है। तो मैं आपको एक्चुअल में बताऊंगा कैसे होता है। तो सबसे पहले स्पीकर का बात करते हैं कि स्पीकर में क्या-क्या आपको देखना पड़ता है। देखिए स्पीकर जैसे अगर मान लीजिए आपका 500 वाट का है तो वो जो आपका वाट बता रहा है, जो पावर बता रहा है, एक्चुअल में आपको ये देखना है कि पावर कौन सा बता रहा है। देखिए एक्चुअल में जैसे अगर आप मैनुअल देखेंगे तो मैनुअल में आपको दो तीन तरीके के वाट आपको मिलेंगे, जो पावर है दो तीन तरीके से मेंशन होते हैं। जैसे कि आपका, मैं जनरली तीन तरीके से जानता हूँ। पहला होता है आपका पीक पावर, दूसरा होता है आपका कंटिन्यूस पावर, तीसरा होता है आपका प्रोग्राम पावर, है ना। अब तीनों का ब्रीफ मैं आपको बता देता हूँ क्या मतलब होता है। देखिए पीक पावर जो रहता है, जो आपकी स्पीकर की मैक्सिमम जो कैपेबिलिटी रहती है कि उतना पावर वो हैंडल कर सकता है, उसके बाद अगर आप उसको चलाते हैं, उससे मतलब पार कर देते हैं, उसका जो लिमिट है उससे ज़्यादा चला देते हैं, तो क्या होता है आपकी जो कॉइल, वॉइस कॉइल्स रहती हैं वो बर्न हो जाती है, जो उसकी वायर से जल जाती हैं और आपका स्पीकर डैमेज हो जाता है। वो पीक पावर होता है कि उसकी जो मैक्सिमम जो टेंडेंसी है हैंडल करने की, वो आपका पीक पावर हुआ, ठीक। अगर 500 वाट पीक पावर दिया है तो मान लीजिए आपका 500 वाट से ज़्यादा आप उस स्पीकर में लोड नहीं डाल सकते। उसके बाद जो दूसरा चीज़ है आपका कंटिन्यूस पावर। अब मैं आपको ये जो चीज़ है ना, आपको कार के हिसाब से समझाता हूँ। देखिए पीक पावर पहले समझते हैं। पीक पावर क्या था, अगर कार में आपने देखा होगा जो स्पीडोमीटर रहता है उसमें टॉप स्पीड दी रहती है, जैसे कि 140 किलोमीटर, जो कि एप्लीकेबल नहीं रहती, मतलब वो उतना जाता नहीं है। आप जो स्पीड चलाएंगे जनरली 110, 120 उस, उतने, उस, उतना ही जा आपका जो स्पीड है जा पाता है, ठीक है। अगर टॉप स्पीड 140 है तो वो जो है बताता है कि आपका जो कार है उतना स्पीड हैंडल कर सकता है, ठीक है। वही चीज़ आपका स्पीकर में भी लागू होता है कि आपका स्पीकर वो बताता है, वो जो पीक पावर है वो बताता है कि आपका स्पीकर उतना वाट हैंडल कर सकता है। ये चीज़ हो गया। अब कंटिन्यूस पावर की बात किया जाए तो कंटिन्यूस पावर अगर आप कार में देखेंगे तो कार में किस हिसाब से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आपका जो आ, एक होता है इकोनॉमी मोड कार में, कोई भी आपका व्हीकल है तो उसमें इकोनॉमी मोड होता है जो कि आपका पीक पावर, जो कि आपका टॉप स्पीड है उसका 25 से 45 परसेंट रहता है, जो कि आपका 25 टू 45 के बीच में आता है, वो आपका इकोनॉमी मोड हो जाता है, ठीक है। तो वो मतलब ये बताता है कि ये इसमें आपका जो कार है एफिशिएंट एफिशिएंसी अच्छी रहेगी इसकी और अच्छे तरीके से चलेगा। तो वही चीज़ स्पीकर में भी रहता है, स्पीकर में जो कंटिन्यूस पावर है वो बताता है कि इतना लोड में आपका जो स्पीकर है बहुत अच्छा चलेगा और मतलब नॉर्मल कंडीशन में चलेगा, ठीक है, वो आपका कंटिन्यूस पावर बताता है। अब उसके बाद वाला जो है वो आपका प्रोग्राम पावर है। प्रोग्राम पावर क्या रहता है कि वो आपका जो कंटिन्यूस पावर है उसका डबल बताता है। कंपनी के हिसाब से आप कंपनी के हिसाब से आप देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है जैसे 500 वाट आपका कंटिन्यूस पावर है तो जो प्रोग्राम पावर रहता है वो हज़ार वाट दिए रहता है, बट एक्चुअल में हज़ार वाट रहता नहीं है, वो लगभग 700 से 800 वाट आप बोल सकते हो, ठीक है। वो मतलब ओवर ना होने के कारण आपका मेंशन कर देता है कि हज़ार वाट तक आपका चल देगा, ठीक है। अब इसको आप कैसे कार में समझ सकते हैं? कार में क्या रहता है कि कार में आपने देखा होगा वो कंटिन्यू जो आपका इकोनॉमिकल मोड था वो तो हो गया, उसके बाद जैसे हम चलाते हैं जो कि सत्तर अस्सी में अगर आप चला लेते हैं तो वो जो आपका है वो आपका एक तरीके से बोल सकते हो प्रोग्राम पावर है, है ना, कि मतलब आप उसको उतना ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। एग्जांपल दे देता हूँ स्पीकर का कैसे बता सकते हैं। 500 वाट आपका जो है कंटिन्यूस पावर है, 1000 वाट उसका प्रोग्राम पावर होगा, ठीक है, और जो पीक पावर होगा लगभग उसका डबल हो जाएगा, मतलब आप 1500 2000 वाट वो पहुंच जाता है पीक पावर उतना, ठीक है। तो उसको आपको पीक पावर को लेकर कभी नहीं चलना है, पीक पावर को आपको साइड रखना है, आपको क्या लेना है, कंटिन्यूस पावर लेना है। और कंटिन्यूस से मतलब मान लीजिए 500 वाट का कंटिन्यूस पावर देता है तो आपको एटलीस्ट 700 वाट का एम्पलीफायर की कैपेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक। अब एग्जाम्पल समझते हैं, एग्जाम्पल कैसे। अब स्पीकर है आपका 500 वाट का कंटिन्यूस पावर, उसका जो इम्पीडेंस है, नॉमिनल इम्पीडेंस जो है वो 8 ओम्स है। तो आपको वो एम्पलीफायर देखना है जो कि 8 ओम्स की रेंज में जब आप कनेक्शन करते हैं तो एम्पलीफायर में भी रहता है 4 ओम्स 8 ओम्स, तो 8 ओम्स में वो आपका उतना जो लोड है जो आपका 500 वाट है तो आपका जो एम्पलीफायर है लगभग six to seven hundred watt approx handle कर सके। तो उससे क्या होता है, उसका जो हेडरूम है थोड़ा बढ़ जाता है। हेडरूम कम होगा तो आपका जल्दी जो आपका एम्पलीफायर है डिस्टॉर्ट होने लग जाएगा। ये हेडरूम के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो स्पीकर है 500 वाट का, 8 ओम्स का इम्पीडेंस है उसका, तो आपको जो एम्पलीफायर लेना है, मान लीजिए अगर आप S S C five thousand E M choose करते हैं तो वो इन दोनों के लिए मैच सही होगा। कैसे, वो मैं बताता हूँ। जो S S C five thousand E M का जो एम्पलीफायर है वो क्या रहता है, तो जो 500 वाट रहता है वो उसका नॉर्मल पावर रहता है, बट जो उसका मैक्सिमम जो पावर रहता है वो 750 वाट तक रहता है। तो ये क्या क्रिएट कर रहा है, आपको थोड़ा सा हेडरूम क्रिएट कर दे रहा है बीच में, जो आपका, जिससे आप अपना स्पीकर का लिमिट थोड़ा बढ़ा सकते हो।
ठीक है। तो इससे आपका जो एम्पलीफायर है वो पीक भी नहीं होगा, मतलब जो क्लिप जल्दी नहीं होगा और साउंड अच्छे से देगा और आप अपना जो स्पीकर का पूरा जो पावर है वो यूज़ कर सकते हैं, एम्पलीफायर का भी पूरा पावर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और भी दो चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपका जो स्पीकर है ना तो अंडर वाटेज होना चाहिए ना तो ओवर वाटेज होना चाहिए, अंडर लोड या फिर ओवरलोड, ठीक है।
We need a beat.